Hello friends, welcome to my channel Code Blogs. So in this video my topic is elementary statistics. So इस वीडियो से शुरू करके स्टार्ट करके मैं एप्टीट्यूड सीरीज में का वीडियो बनाने वाला हूँ और इस एप्टीट्यूड सीरीज का पहला वीडियो आएगा Elementary Statistics के ऊपर। ओके, तो पहले कुछ साल तक, एक दो साल पहले तक Elementary Statistics जो कि, किसी भी कंपनी के हायरिंग प्रोसेस के सिलेबस के अंदर नहीं था। ओके, सिलेबस के अंदर नहीं था तो लेकिन अब इसको सिलेबस में इंक्लूड कर दिया गया है। अब हम तो हमें Elementary Statistics के बारे में पता फाइंड करना पता, पता जानना चाहिए कि इसका मीन क्या है। हमें, हमें बाद में पता चलेगा इसका Mode है, Mode है, एक है Mode, एक है Median. इन तीनों का हमें रिलेशन लेटर, इन तीनों का हमें रिलेशन फाइंड करना होगा। इस तरह का बहुत सारे क्वेश्चन आता है कि मीन Median Mode कैसे हम फाइंड कर सकते हैं, स्मॉल क्वेश्चन आता है। इन तीनों का कोई जो रिलेशन है वो रिलेशन भी क्वेश्चन पे आता है, तो हमें इसके बारे में आगे पता चलना चाहिए, आगे पता चलेगा। ओके, तो चलिए अब इंडेक्स के इसका जो टॉपिक है, क्या क्या टॉपिक है इस इसके अंदर सब टॉपिक्स है वो हम देख लेते हैं। ओके, तो चलिए पहला टॉपिक होता है हम टाइप्स ऑफ डेटा। हमें पता चलना, हमें फाइंड करना होगा कि कितने टाइप्स ऑफ डेटा होते हैं। ओके, उसके बाद हमें देखना होगा mean for various types of data. हम जो टाइप्स ऑफ डेटा होता है, so mainly two types of data होता है। ओके, एक है रॉ डाटा और एक है ग्रुप डाटा। ओके, तो उसके उन रॉ डाटा का भी मीन हम निकालेंगे और ग्रुप डाटा के भी हम मीन निकालेंगे। ओके, और इसका भी जो रूल्स होता है वो डिफरेंट डिफरेंट है। ओके, उसके बाद एक एग्जाम्पल के एग्जाम्पल एग्जाम्पल के अंदर हम देखेंगे। उसके बाद मीन Median फाइंड करेंगे। पहले तो हम डेटा देखेंगे, मीन देखेंगे, उसके बाद Median देखेंगे, उसके बाद Mode फाइंड करेंगे। उसके बाद हमें इन तीनों का रिलेशन फाइंड करना होगा। ओके, इन तीनों का रिलेशन फाइंड करेंगे। उसके बाद हम जाएंगे रेंज क्या है, उसके बाद जाएंगे स्टैंडर्ड डिविएशन, उसके बाद जाएंगे वेरिएंस, स्टैंडर्ड डिविएशन वेरिएंस का जो रिलेशन है वो भी हम फाइंड करेंगे क्या है। उसके बाद जाएंगे mean deviation and last of all है मीन डेविएशन अबाउट Median. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो स्टार वाला मार्क कर चुका हूँ, जो फोर्टीन वाला टॉपिक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, तो चलिए फर्स्ट हम देखते हैं कितने टाइप्स ऑफ डेटा अवेलेबल होता है। ओके, तो चलिए फर्स्ट आते हैं वेरियस टाइप्स ऑफ डेटा। तो डेटा टू टाइप्स का होता है, एक है रॉ डाटा और एक है ग्रुप डाटा। के रॉ डाटा मतलब क्या होता है, वन टू थ्री फोर, ये है रॉ डाटा। और ग्रुप डाटा है, सपोज हमें एक रेंज दे चुका है वन टू टेन और ten to twenty, this type of data are known as group data and this type data as raw data. Okay, this is raw and this is grouped, क्योंकि ये रेंज में है ग्रुप डाटा। ओके, तो हमें पहले रॉ डाटा के बारे में बात करेंगे। सो रॉ डाटा का मीन क्या फाइंड करना होगा। सो मीन कैसे फाइंड करेंगे रॉ डाटा के? तो रॉ डाटा के मीन फाइंड करेंगे पहले उसका जो साम है, जो जितने भी डेटा है उसका हम साम निकालेंगे और उसके बाद उसको, उसको हम नंबर ऑफ डेटा से डिवाइड करेंगे। ओके, तो सपोज मेरे पास है one two three four. Okay, so one two three four, so one plus हम कहते हैं कैसे मीन निकालेंगे, one two one plus two plus three plus four divide by हमारे पास डेटा कितने हैं फोर, तो फोर करेंगे तो देखेंगे फोर प्लस थ्री कितना होता है seven, seven plus two is equal nine, nine plus one is ten, so ten divide by four, so हमारा मीन निकलेगा, निकले two point five. So mean ये है ग्रुप रॉ डाटा की मीन है टू पॉइंट फाइव। ओके, और इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे एक्स बार, इसे कहते हैं एक्स बार। एक्स होता है उसके बाद जो एक, एक, एक स्ट्रेट लाइन होता है, ओके, इसको हम बोलते हैं एक्स बार, और इसका जो वैल्यू है वो है two point five for one two three four. This is for raw data. यहाँ पर देख लीजिए एक्स बार कैसे फाइंड करेंगे, X one plus X two plus X three plus dot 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 X N divide by N, N is number of data, and इसका जो है ये साम है, तो सब उन सारे डेटा का साम निकलेंगे। उसके बाद करेंगे summation of सब those data divide by N. Okay, तो ये निक-, हमारा निकल आ चुका है मीन है, तो मीन फॉर रॉ डाटा के आ चुका है। इसके बाद हम देखेंगे ग्रुप डेटा, ग्रुप डेटा के मीन कैसे निकलेंगे। ओके, तो चलिए ये यहाँ पर ये मीन है एक्स बार। ओके, तो हम ग्रुप डेटा की देखेंगे। तो वन मिनट, तो ग्रुप डेटा मतलब आप समझ लीजिए टेन टू ट्वेंटी। ओके, इसके अंदर कितना ग्रुप है, कितना डेटा है, सपोज पकड़ लीजिए थ्री है। उसके बाद है ट्वेंटी टू थर्टी, इतने यहाँ पर कितने डेटा है, फोर है। अब हमें इसका मीन निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, यहाँ पर रूल्स पे आ जाइए, ये है हमारा रूल्स। तो summation of X I F I, पर यहाँ पर एक्स होता है जो मिड पॉइंट है, ये जो इसका जो ये ग्रुप है इसका हमें मिड पॉइंट निकालना पड़ता है। तो ten plus twenty divide by two, इसका मिड पॉइंट क्या आता है फिफ्टीन, और इसका मिड पॉइंट आता है, आता है ट्वेंटी फाइव। ओके, और ये एफ वन है, एफ वन क्या है, एफ वन है फ्रीक्वेंसी, इस जो ग्रुप का है इसका फ्रीक्वेंसी क्या है थ्री, और इस, और इसका एक्स वन, ये है एक्स वन, तो इसका जो, जो हमारा आता है फिफ्टीन इंटू थ्री। ओके, तो उसके बाद हमारा इस ग्रुप में सेकंड ग्रुप, ये फर्स्ट ग्रुप सेकंड ग्रुप, सेकंड ग्रुप में Median क्या आता है, मतलब F one X one, X one है ट्वेंटी फाइव, और उसका जो एफ वन है, एफ वन है मतलब ये फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी कितने है फोर, और डिवाइड बाय हमें फ्रीक्वेंसी का साम निकालना है, फ्रीक्वेंसी क्या है थ्री प्लस फोर। ओके, तो fifty, this is forty five और this is hundred divide by four plus three seven, so one hundred forty five by seven.
सो इसका जो रहता है अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी ट्वेंटी अबव ट्वेंटी है। ओके, इसका जो मीन है अबव ट्वेंटी। इस तरह का ऐसे हमें रूल्स रूल्स को फॉलो करते हुए हमें मीन निकालना है। तो चलिए अब आगे एक एग्जांपल है उसकी तरफ देख लीजिए। तो यहाँ पर आज ये हमारा क्लास है, क्लास बोल सकते हैं उसे ग्रुप भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो क्लास में कितने ग्रुप है, फर्स्ट ग्रुप फोर ग्रुप है, second group, third group and this is fourth group. Okay, अब यहाँ पर एक्स है, मैंने पहले बता चुका एक्स है मिड, हमें मिड पॉइंट निकलना है, इसका मिड पॉइंट है और ये फ्रीक्वेंसी, इस ग्रुप में कितना डाटा है। ओके, ये है फ्रीक्वेंसी। सपोज फिफ्टी वन में टू फिफ्टी फाइव, यहाँ पर सपोज आप पकड़ लीजिए फिफ्टी टू है और फिफ्टी थ्री है, ये दो है इसीलिए फ्रीक्वेंसी दो है, ठीक है। अब आप आ जाइए इसका मीन कैसे निकलना है। फर्स्ट ऑफ ऑल हमने देखा है उसका जो समेशन है, यहाँ पर आ जाइए X one F one then X one F two then X three F three, ऐसे करके एक्स एन एफ एन। उसके बाद जो नीचे है उसका हमें फ्रीक्वेंसी का साम निकालना है। ओके, तो चलिए यहाँ पर देखिए, तो फर्स्ट ग्रुप का एक्स वन मतलब ये एक्स वन है, एक्स वन क्या है, एक्स वन है फिफ्टी थ्री और यहाँ पर एफ वन क्या है, एफ वन है टू, तो fifty three into two X one F one. उसके बाद है एक्स टू, ये है एफ टू, ये एक्स थ्री, ये F three and X three X four and F four. Okay, उसके बाद ये क्या है एफ वन, उसके बाद this is F two seven है एफ टू, एट है एफ थ्री एंड फोर है this is F one, this is F two, eight है एफ थ्री एंड फोर है एफ फोर। ओके, इसी तरह हम हम मीन फाइंड कर चुका हूँ sixty one point three three. Okay, तो हमारे पास टू टाइप्स ऑफ डेटा आता है, एक है ग्रुप डेटा और एक है रॉ डेटा, एक है ग्रुप डेटा। हम पहले रॉ डेटा के मीन फाइंड करते हैं। रॉ डेटा के मीन कैसे फाइंड करते हैं, रॉ डेटा के मीन फाइंड करते हैं जब वो डेटा का साम निकालना है, मतलब X one plus X two ऐसे करके करके एक्स एन पर जाएंगे। उसके बाद नंबर ऑफ डेटा, डेटा कितनी है ये डिवाइड बाई करेंगे तो हमें मीन फाइंड कर मिल जाएगा। ये है ग्रुप डेटा की। Okay, for for raw data, sorry this is for raw data. हमें रॉ डेटा के मीन ऐसे फाइंड करेंगे। और ग्रुप डेटा के मीन कैसे फाइंड करेंगे, ग्रुप डेटा के लिए हमें एक क्लास और ग्रुप मिलेगा, नंबर ऑफ ग्रुप्स आएंगे, उसका हमें मिड पॉइंट निकलना है इन ग्रुपों का। उसके बाद वो फ्रीक्वेंसी है वो अवेलेबल होगा, आपको फ्रीक्वेंसी अवेलेबल होगा पर हम आपको अवेलेबल नहीं होगा मिड, तो हमें पहले मिड निकालना होगा। उसके बाद फ्रीक्वेंसी और उसके बाद जो रूल्स है एक्स वन एफ वन, मतलब जो फास्ट मिड है फास्ट ग्रुप का वो मिड से फ्रीक्वेंसी को मल्टीप्लाई करना होगा, X one F one plus X two F two. Okay, ऐसे करके आपको आना चाहिए summation of X I F I divide by summation of F I. यहाँ पर F means frequency and X means mid, ऐसे करके आपको मीन निकालना है। Okay, so I think आपको मीन पता चल गया कैसे मीन निकालने और उसके एग्जाम्पल एग्जाम्पल देके हम आपको समझ आ चुका है एग्जाम्पल को देख के कि कैसे मीन निकालना है। ओके, तो अगले वीडियो में मैं बात करूँगा, बात करने वाला हूँ Median के बारे में। ओके, तो इसके अगले वीडियो में मैं बताऊँगा Median कैसे निकलना है, Median क्या है, कैसे Median निकलना है, वो ग्रुप डेटा के बारे में और रॉ डेटा, बोथ डेटा के लिए हमें मीडियम Median निकलना है। ओके, ठीक है।